नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra में। पैसे गिनते गिनते थक जाओगे, 80 वर्षों बाद जून के महीने में महालक्ष्मी योग, छह राशियाँ होंगी करोडपति। दोस्तों, समय के साथ साथ ग्रहों और नक्षत्रों के चाल के अनुसार राशियों में बदलाव आते रहते हैं। ग्रहों और नक्षत्रों के अनुसार ही मनुष्य को अपने जीवन में अच्छे और बुरे दिनों का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अगले महीने जून 2022 के महीने में महालक्ष्मी योग बनने जा रहा है, जिसके कारण कुछ ऐसी राशियाँ हैं जिनके जीवन में अब बहुत बड़ा बदलाव आने वाला है। इन राशि वाले लोगों के ऊपर धन की देवी माता लक्ष्मी जी अब कुबेर का खजाना लुटाने वाली हैं, अपनी विशेष कृपा दृष्टि बरसाने वाली हैं। इन राशि वाले लोगों का जीवन आने वाले समय में बहुत ही शुभ रहने वाला है। जो भी लोग व्यापार के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, कारोबार के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, उनके लिए आने वाला ये जून 2022 का महीना बहुत ही शुभ रहने वाला है, क्योंकि जून 2022 के महीने में महालक्ष्मी योग का निर्माण होने जा रहा है। आपको इस दौरान व्यापार के क्षेत्र में अपार सफलता प्राप्त होगी। अगर आप कहीं धन निवेश करने की सोच रहे हैं तो धन निवेश करने से पहले अच्छी तरह से जांच पड़ताल अवश्य कर लें। इस दौरान आपको पुराने मित्रों से मुलाकात करने का मौका मिलेगा, जिसकी वजह से आपका मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा। जो लोग प्रेम प्रसंग में हैं उनके लिए यह जून का महीना बहुत ही शुभ रहने वाला है। दोस्तों, इन राशि वाले लोगों को 80 वर्षों के बाद बन रहे इस महालक्ष्मी योग की वजह से इनका समय बहुत ही अच्छा और शुभ व्यतीत होगा। दोस्तों, इस दौरान परिवार में किसी धार्मिक कार्यक्रम होने की संभावना बन रही है। आप लोग इसमें कोई नया कार्य शुरुआत करने की सोच रहे हैं, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा लाभ देखने को मिलेगा। इस दौरान दोस्तों, आपको परिवार में सुख और शांति बनी रहेगी, अपार सफलता प्राप्त होगी, अच्छे कार्यों के लिए जाने जाएंगे, कुछ महत्वपूर्ण अवसर प्राप्त होंगे। जो कार्य आपके अधूरे हैं उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे। जून 2022 के महीने में महालक्ष्मी योग के बनने से माता लक्ष्मी की अपार कृपा दृष्टि इन छह राशियों पर रहने वाली है। ये छह राशियां जून 2022 के महीने में इस महालक्ष्मी योग के बनने से करोडपति बनने वाली हैं। तो आखिर ये भाग्यशाली राशियां कौन-कौन सी है जिनकी हम आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं। अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें और साथ ही साथ वीडियो को लाइक करें, कमेंट में लिखें जय महालक्ष्मी और साथ ही साथ माता लक्ष्मी कृपा प्राप्त करने के लिए इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर अवश्य करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, बता दें कि सबसे पहले और खुशनसीब जो राशि आती है वो है यहाँ पर मकर राशि। मकर राशि की आपको बता दें कि जून 2022 के महीने में महालक्ष्मी योग के बनने से अब आपकी किस्मत संवरने वाली है। अब आपकी किस्मत बहुत तेज़ी से चमकने वाली है। माता लक्ष्मी कृपा से आपको अपार धन संपदा की प्राप्ति होगी, धन वैभव की प्राप्ति होगी।
नए कार्यों में आपको लाभ देखने को मिलेगा। अच्छे कार्यों से आपको सफलता मिलेगी। जो कार्य अधूरे पड़े हैं, पेंडिंग है, उनमें आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएँ काफ़ी कारगर साबित होगी। महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। बता दें कि माता लक्ष्मी कृपा से आप धन संपत्ति स्तर में वृद्धि होगी। कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएँ काफ़ी कारगर साबित होगी और उच्च अधिकारियों का सपोर्ट मिलेगा। जो कार्य आपके रुके हुए हैं, उनमें आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। धन संपत्ति के मामले में आप काफ़ी लकी रहेंगे। जून 2022 के महीने में महालक्ष्मी योग के बनने से अब आपकी किस्मत बहुत ज़्यादा चमकने वाली है। साथ ही वैवाहिक जीवन सुख रहने वाला है, संतान प्राप्ति के योग बन रहे हैं। बता दें कि आपके द्वारा बनाई गई योजनाएँ काफ़ी कारगर साबित होगी। जो भी निर्णय लेंगे, जो भी फैसला करेंगे, वो काफ़ी उचित साबित होगा। महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा और कार्य क्षेत्रों में आपको अधिक से अधिक मुनाफा देखने को मिलेगा। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएँ काफ़ी कारगर साबित होगी। आपको कई क्षेत्रों से विशेष लाभ होगा। आपको बता दें कि इस समय दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की मिलेगी और कार्य क्षेत्रों में आपको अधिक से अधिक मुनाफा देखने को मिलेगा। आप जो भी निर्णय लेंगे, जो भी फैसला और जो भी डिसीज़न लेंगे, वो काफ़ी उचित साबित होगा और सही साबित होगा। अब अगली जो राशि आती है दोस्तों बता दें, वो है यहाँ पर मीन राशि। मीन राशि की आपको बता दें कि जून 2022 के महीने में महालक्ष्मी योग के बनने से अब आपकी किस्मत चमकने वाली है। भाग्य सातवें आसमान पर रहेगा, बंद किस्मत के ताले खुलेंगे। माता लक्ष्मी कृपा से अब आपको कई प्रकार के लाभ देखने को मिलेंगे। जी हाँ दोस्तों, मंगल चंद्रमा के आमने सामने और युति से महालक्ष्मी योग के बनने से आपको विशेष लाभ देखने को मिलेगा। कई महत्वपूर्ण योजनाओं की शुरुआत कर सकते हैं। व्यापारिक क्षेत्र में आपको ज़बरदस्त सफलता प्राप्त होगी, अपार धन संपदा की प्राप्ति होगी, कई महत्वपूर्ण कार्यों में आपको लाभ देखने को मिलेगा। साथ ही साथ धन संपत्ति स्तर में वृद्धि होगी, नई नई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। नई नौकरी लगने की उम्मीद बनी हुई है, बड़े अधिकारियों का सपोर्ट प्राप्त होगा। जो आपके ऊँचे अधिकारी हैं, वो आपके कार्यों की प्रशंसा करते नज़र आएँगे। साथ ही नई जॉब लगने की संभावना बन रही है। आपके द्वारा लिए गए निर्णय काफ़ी सराहनीय होंगे और साथ ही साथ महत्वपूर्ण सफलताएँ आपको प्राप्त होंगे। अब आप जो भी निर्णय और जो भी फैसला लेंगे, वो काफ़ी उचित साबित होगा। बता दें कि हर कार्य में आपको सफलता मिलेगी, जो भी निर्णय लेंगे, जो भी फैसला करेंगे, वो काफ़ी उचित साबित होगा। आपको अपने पुराने कार्यों से विशेष सफलताएँ प्राप्त होंगी। बता दें कि महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा, हर कार्यों में आपको विशेष सफलताएँ प्राप्त होंगी। दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की मिलेगी। अब अगली जो राशि है, यानी तीसरी, वो है यहाँ पर दोस्त बता दें मेष राशि। मेष राशि के आपको बता दें कि जून 2022 के महीने में इस महालक्ष्मी योग के बनने से अपार सफलता प्राप्त होगी। नए कार्यों में वृद्धि होगी, साथ ही प्रेम जीवन में खुशियाँ बरसेंगे, लव लाइफ बहुत अच्छी रहने वाली है।
लव पार्टनर को कुछ गिफ्ट और उपहार देंगे, उनके साथ काफ़ी अच्छा वक्त बिताएँगे। साथ ही मनचाही नौकरी मिलेगी, मनचाही जगह पर आपके ट्रांसफ़र हो सकते हैं और इसमें आपके पार्टनर का सहयोग प्राप्त होगा। शादी विवाह के लिए ऑफ़र दे सकते हैं और ये समय काफ़ी उचित साबित होगा। घूमने फिरने के सिलसिले से जा सकते हैं, धार्मिक स्थानों पर घूमने जा सकते हैं। धर्म कर्म के कार्यों पर आप खर्च करते नजर आएँगे, लोगों की मदद करते नजर आएँगे, लोगों के प्रति आपकी सहानुभूति बढ़ेगी। विदेश जाने का सपना पूरा होगा। विदेश में अच्छे कार्यों के लिए आप इसमें कोई नए डिसीजन ले सकते हैं। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएँ काफ़ी कारगर साबित होगी, महत्वपूर्ण लाभ देखने को मिलेगा। आप इसमें जो भी कार्य करेंगे उसमें आपको अपार सफलता प्राप्त होगी। बता दें कि उचित निर्णय लेके महत्वपूर्ण सफलताएँ प्राप्त करेंगे। हर कार्यों में आपको विशेष सफलता प्राप्त होगी। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएँ काफ़ी कारगर साबित होगी। महत्वपूर्ण लम्हों के साथ महत्वपूर्ण आपको लाभ देखने को मिलेगा। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएँ काफ़ी बेहतर होंगी। इसमें विदेश की यात्राएँ करेंगे, विदेशी कंपनी से विशेष लाभ होगा। विदेश में रह के आप कोई महत्वपूर्ण डिसीजन ले सकते हैं। अच्छे कार्यों में आपको विशेष लाभ होगा। इसमें आप जो भी कार्य करेंगे वो काफ़ी ज़्यादा सफल रहेगा। हर कार्यों में आपको विशेष सफलताएँ प्राप्त होंगी। बता दें कि इसमें आपको उच्च अधिकारियों को सपोर्ट प्राप्त होगा। अब अगली जो राशि आती है यानी जो चौथी, वो है यहाँ पर मिथुन राशि। मिथुन राशि आपको बता दें कि इस जून 2022 के महीने में महालक्ष्मी योग के बनने से आपको अपार सफलता प्राप्त होगी। कई कार्यों में वृद्धि होगी, धन लाभ के योग बन रहे हैं, धन संपत्ति स्तर में वृद्धि होगी। इसमें बिजनेस व्यापार का स्टार्टअप करेंगे, पुराने बिजनेस व्यापार को फिर से शुरू करेंगे। साथ ही रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा, धन संपत्ति स्तर में वृद्धि होगी। कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा, हर कार्यों में वृद्धि होगी। जो कार्य आपके अधूरे हैं उनको पूरा करने का प्रयास करेंगे, महत्वपूर्ण सफलताएं प्राप्त होंगी। बता दें कि इसमें बिजनेस व्यापार कारोबार में विस्तार करेंगे तो लाभ देखने को मिलेगा। अच्छे कार्यों में आपको सफलता प्राप्त होगी। पुराने मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा, रिश्तेदारों का सहयोग प्राप्त होगा और अच्छे कार्यों में आपको ज़्यादा से ज़्यादा वृद्धि देखने को मिलेगी। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएं काफ़ी कारगर साबित होगी। लाभ की स्थिति बनी रहेगी। व्यापार में आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। साथ ही साथ कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। जो कार्य आपका अधूरा है वो कार्य आसानी से पूरा हो जाएगा। इसमें आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे, अपार सफलताएं प्राप्त होंगी। साथ ही साथ जीवन में चली आ रही परेशानियां आपकी खत्म हो जाएगी। बता दें कि जो भी नया काम करेंगे सफलता प्राप्त होगी। अब अगली जो राशि यानी पांचवी है वो है सिंह राशि। सिंह राशि को अपार सफलता मिलने से कामयाबी के शिखर पर रहेंगे। बता दें कि पति पत्नी का सहयोग प्राप्त होगा। आपके घर में शुभ मंगल कार्य होंगे, धार्मिक कार्यक्रम का आयोजन होगा, कथा वार्ता होगी, मांगलिक कार्यक्रम हो सकते हैं। अविवाहित जातकों के लिए नई खुशखबरी प्राप्त होगी, यानी जो विवाह के योग हैं उनके नए रिश्ते आएंगे और जिनके रिश्ते पहले से तय हैं वो शादी विवाह के बंधन में बनते नजर आएंगे। बता दें कि खुशियाँ ज़्यादा आपको मिलेगी और दुख तकलीफ माता लक्ष्मी कृपा से अब दूर होगी। माँ लक्ष्मी कृपा से इस जून 2022 के महीने में महालक्ष्मी योग के बनने से आपको अपार सफलता प्राप्त होगी। चारों दिशाओं में आपकी ख्याति बढ़ेगी, मान सम्मान की प्राप्ति होगी, समाज में रुतबा बढ़ेगा, समाज में आपकी ख्याति बढ़ेगी, नए नए कार्य करते नजर आएंगे। अब अगली यानी जो छठवीं जो राशि है वो है कन्या राशि।
कन्या राशि जातकों, जून 2022 के महीने में इस महालक्ष्मी योग के बनने से कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। साथ ही लॉटरी सट्टा से लाभ होगा, ज़मीन प्रॉपर्टी खरीदारी करेंगे, नए भवन का निर्माण करेंगे। साथ ही आप नए कार्यों की उपलब्धियाँ प्राप्त करेंगे, नए कार्यों में विशेष लाभ देखने को मिलेगा। जो कार्य अधूरा है उनमें आपको सफलता प्राप्त होगी। साथ ही महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा, अच्छे कार्यों में आपको सफलता प्राप्त होगी। बता दें कि इसमें दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की मिलेगी। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएँ काफ़ी कारगर साबित होगी। आप इसमें जो भी निर्णय लेंगे, जो भी फैसला करेंगे, वो काफ़ी उचित साबित होगा। बता दें कि दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे और साथ ही साथ नए कार्यों में आपको विशेष उपलब्धियाँ प्राप्त होंगी। माँ लक्ष्मी कृपा से अब आपका जून 2022 के महीने में काफ़ी सफलता आपको प्राप्त होगी और कामयाबी के शिखर पर रहेंगे। ये छह राशियाँ ऐसी हैं जो बहुत ही ज़्यादा धन कमाने में सफल रहेंगी। अपार सफलता प्राप्त होगी, नौकरी लगेगी, बिज़नेस व्यापार में तेज़ी देखने को मिलेगी, घर परिवार इनका काफ़ी शुभ रहने वाला है। पति पत्नी के बीच अच्छे संबंध तो वहीं संतान की तरक्की और कामयाबी से इनका मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा। तो दोस्तों, ये छह राशियाँ जून 2022 के महीने में महालक्ष्मी योग के बनने से धन से मालामाल बन सकती हैं। कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें जय महालक्ष्मी। साथ ही साथ दोस्तों, वीडियो को लाइक करके इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर करिएगा। जय महालक्ष्मी।